हेलो, कैसे आप सब? मुझे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हम साइंस का केमिस्ट्री 10th class NCERT का चैप्टर नंबर जो हमारा थर्ड वाला चल रहे हैं, Metals and Non-metals। इसमें हमारा टॉपिक है आज कोरोजन, और ये फिफ्थ एंड लास्ट लेक्चर होगा शायद इस चैप्टर का, ठीक है। Let's we will start our topic, ठीक है। Corrosion. You have learned the following about corrosion in chapter first. ये बोल रहा है कि आपने पहले चैप्टर जो आपका है उसमें जो नीचे दिया गया है कोरोजन, उसके बारे में आपने पढ़ा होगा, ठीक। Silver articles become black after some time when exposed to air. जब ये हवा के साथ ऑक्सीजन के साथ एक्सपोज किया जाता है सिल्वर की चीज़ें, वो क्या होती हैं? ब्लैक। कुछ टाइम के बाद जब वो एक्सपोज होती हैं किसके साथ? एयर के साथ, यानी ऑक्सीजन के साथ। This is because it reacts with sulphur in the air to form a coating of silver sulphide. ये इसीलिए होता है क्योंकि ये रिएक्ट करता है किसके साथ? सल्फर के साथ। कहाँ? एयर में। टू फॉर्म क्या बनाती है? A coating of silver sulphide. किसकी? सिल्वर सल्फाइड की कोटिंग बनाती है, इसकी वजह से इसका कलर जो है ब्लैक दिखता है। Copper reacts with moist carbon dioxide in the air. ये पूरा कॉपर किसके साथ रिएक्ट करता है? Moist carbon dioxide CO2 के साथ। कहाँ पे? एयर में। And slowly loses its shiny brown surface and gain a green coat. जो इसका शाइनी ब्राउन सरफेस होता है वो किसमें कन्वर्ट होता है? क्या, कौन सा कलर गेन करता है? ग्रीन कोट। और जो शाइनी ब्राउन सरफेस होता है वो आहिस्ता से लूज कर जाता है, ठीक है। This green substance is basic copper carbonate. और यही ग्रीन सब्सटेंस जो चीज़ है क्या है? बेसिक कार्बन कॉपर कार्बोनेट, ठीक है। Third one, iron when expose to moist air. जब आयरन को एक्सपोज किया जाता है कहाँ पे? मॉइस्ट एयर के साथ, फॉर ए लॉन्ग टाइम, लंबे अरसे के लिए, लंबे वक्त में के लिए।
Acquires a coating of a brown flaky substance called rust. उसको क्या कहा जाता है? रस्ट। क्या एक्वायर करते हैं जब देर तक आयरन मोस्ट एयर के साथ एक्सपोज किया जाता है? वो एक्वायर करता है coating of brown flaky substance, जिसको हम क्या कहते हैं? रस्ट। रस्टिंग ऑफ आयरन पढ़ा होगा आपने, ठीक है। Let us find out the conditions under which iron rust. वो ऐसी कंडीशंस जिनकी वजह से रस्ट होता है किसके ऊपर? आयरन के ऊपर, ठीक है। वो हम चीज़ें फाइंड आउट करेंगे। इसने figure 3.13 investigating the condition under which iron rust, यही कंडीशन के थ्रू जो है आयरन को रस्ट होता है। A tube A in tube A both air and water are present. अब ये जो दो, दो ट्यूब्स लिए इसने, इसमें क्या है प्रेजेंट? एयर और वाटर। इन ट्यूब सेकंड, जो बी वाला ट्यूब है, in tube B there is no air dissolve in the water, in tube C the air is dry. अब इसने बोल दिया ये है ये चीज़। पहले एयर, पहले ट्यूब में क्या बोला इसने, क्या क्या है, दोनों चीज़ देते हैं। ट्यूब कौन सा है, ट्यूब ए में क्या क्या बोला इसने, ट्यूब ए में क्या है, बोथ एयर एंड वाटर, देखो है ना, हवा भी है और पानी भी है। और second in tube B there is no air dissolved in the water, ये बोल रहा है ट्यूब बी जो है इसमें एयर डिजॉल्व नहीं है वाटर में, ठीक है, नहीं हुआ है, ऊपर है ना अलग से layer of oil prevent air dissolving in the water, जो एयर इसकी ऑयल की लेयर है वो किसको मिक्स नहीं डिजॉल्व होने दे रही है, एयर को इन द वाटर. और जो थर्ड वाला है वो ड्राई एयर है, ठीक है, सूखा एयर। और इसके नीचे जो है anhydrous calcium chloride drying agent, drying agent इसको कहते हैं। और दूसरे में क्या है, boil distil water boil to remove any dissolve air, किसके लिए, हवा को रिमूव करने के लिए जो भी डिजॉल्व वाटर है, ठीक है। और ए में क्या है, रस्टिंग आयरन नेल्स, आयरन को क्या है, रस्ट हुआ है, रस्ट जिसको लगा है ना वह, और उसमें पानी मिक्स है इसकी। यहाँ पे देखो चेंजिंग है ए बी और सी तीनों में, ठीक है। अब पढ़ेंगे इसको हम। ये बोल रहा है you will observe that iron nails rust in test tube A but they do not rust in the test tube B and C. अब ये बोल रहा है कि ए जो है, ए वाला उसमें क्या है, रस्ट है, लेकिन बी और सी में जो है वो रस्ट नहीं है, ठीक है।
जो बी और सी ट्यूब है। In the test tube A the nails are expose to both air and water. और जो ट्यूब ए है उसमें दोनों हैं, अभी पढ़ा था हमने, एयर भी है वाटर भी है, एक्सपोज जो है, ठीक है। In the test tube B the nails are expose to only water, और दूसरे में जो है उसमें सिर्फ पानी के अंदर एक्सपोज किए है। And the nails in the test tube C are expose to dry air, और लास्ट वाले में ये देखो सूखी हवा में, और इसमें पहले में क्या है, दूसरे में क्या किया है इसने, पानी और test tube B water and air, और टेस्ट ट्यूब जो बी में क्या है, nail are expose only water, इसमें सिर्फ पानी में ऊपर रोक दिया ना, oil prevent the dissolving in the water, हवा को डिजोल्व करने में वाटर के अंदर, ठीक है। और जो ए वाला है इसमें बोथ एयर भी है और वाटर भी है, ठीक है। What does this tell us about the condition under which iron articles rust. अब ये क्या कहता है हमें कि इसके बारे में कि कौन सी कंडीशन के अंदर जो आयरन आर्टिकल्स के अंदर वो रस्ट होता है, ठीक है। जब रस्टिंग आयरन नेल, जब इसके अंदर पानी और हवा बहुत, ठीक है। अब क्या next topic, prevention, prevention of corrosion. Prevention of corrosion मतलब कोरोजन से कैसे बचा जाए, चीज़ों को कैसे कोरोजन से बचाया जाए, वही चीज़ हम पढ़ेंगे। The rusting of iron can be prevented by painting, oiling, greasing, galvanizing, chrome plating, anodizing और मेकिंग अलॉयज। अब इन इन चीज़ों से हम रस्टिंग ऑफ आयरन को बचा सकते हैं। कौन कौन सी वो चीज़ें हैं? पेंटिंग की वजह से रस्टिंग ऑफ आयरन, और हम जब पेंट करते हैं किसी लोहे के ऊपर तो रस्टिंग नहीं ना होती, उसके ऊपर कोरोजन नहीं ना होता है। या ऑयलिंग कर देते हैं उसके ऊपर, या ग्रीजिंग कर देते हैं, या गैल्वनाइजिंग कर देते हैं, या क्रोम प्लेटिंग कर देते हैं उसके ऊपर, ठीक है, ताकि उसके ऊपर जंग ना लगे। एनोडाइजिंग कर देते हैं या मेकिंग अलॉयज, उसके अलॉयज बना देते हैं, ठीक है। समझ आ गई? ये चीज़ याद रखना, प्रिवेंशन ऑफ कोरोजन कैसे होती है, क्या क्या चीज़ें इसमें यूज़ होती हैं इसको बचाने के लिए। अब आगे क्या है, Galvanization is a method of protecting steel and iron from rusting by coating them with a thin layer of zinc. अब गैल्वनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसके ऊपर हम आयरन के ऊपर एक कोटिंग करते हैं किसकी, with a thin layer of zinc, जिसकी वजह से उसी प्रोसेस को हम ये क्या, क्या कहते हैं, गैल्वनाइजेशन। जिस प्रोसेस के अंदर हम आयरन और स्टील को क्या है बचाते हैं किससे, राइट रस्टिंग से। उसके ऊपर कोटिंग कौन सी होती है वो ये चीज़ रखना है, thin layer of zinc, zinc से उसकी कोटिंग की जाती है जिसकी वजह से वो प्रोटेक्ट होते हैं आयरन और स्टील किसके, किससे, रस्टिंग से। उसी प्रोसेस को गैल्वनाइजेशन कहते हैं। एक मेथड है, ठीक है, प्रोसेस और मेथड, ठीक है। The galvanized article is protected against rusting even if the zinc coating is broken. अगर जिंक कोटिंग टूट भी जाए जो, लेकिन जो गैल्वनाइज आर्टिकल है वो प्रोटेक्ट रहते हैं from rusting even if the zinc coating is, अगर जिंक कोटिंग टूट भी जाए तब भी वो रस्टिंग ऑफ आयरन नहीं होगा, क्योंकि वो प्रोटेक्ट तब भी करेगा गैल्वनाइज आर्टिकल को जो होती है उनको प्रोटेक्शन तब भी हो जाती है, क्योंकि अगर कोटिंग टूट भी, उसकी तो कोटिंग टूट भी जाए जिंक की, लेकिन रस्टिंग से वो बचे रहेंगे। Can you reason this out, क्या आप इसका कारण दे सकते हो, इसका रीज़न, इसका कारण आप फाइंड आउट कर सकते हो, निकाल सकते हो, इसके बारे में बोल सकते हो आप क्यों होता है ऐसा। गैल्वनाइज प्रोसेस में प्रोटेक्टिंग ऑफ आयरन, ये steel and iron from rusting due to the coating of zinc layer. Alloying is a very good method of improving the properties of a metal. Alloying एक अच्छा प्रोसेस है, गुड मेथड है, जिसकी वजह से जो प्रॉपर्टीज़ ऑफ ए मेटल जो है वो इस, उनका इम्प्रूवमेंट होता है, वो इम्प्रूव होते हैं, ठीक है। We can get the desired properties by this method. इसकी वजह से हम जो हमारे लिए जो चाहत है, हमारी जो डिज़ायर्ड है, वो प्रॉपर्टीज़ हम इससे हासिल कर सकते हैं इस मेथड से। किस मेथड से? Alloying method. For example iron is the most widely use metal, क्योंकि आयरन बहुत जगह यूज़ होता है, वो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, ठीक है। But it is never use in its pure state, लेकिन ये कभी इसकी अपनी जो असलियत है, असली स्टेट में है, जो इसकी असलियत जो प्योरिटी है उस स्टेट में नहीं यूज़ होता। This is because pure iron is very soft and stretch easily when hot. क्या बोलता है ये प्योर आयरन जो होता है वो सॉफ्ट होता है और स्ट्रेच हो जाता है इजली when hot, जब वो गर्म होता है। But if it is a mixed with a small amount of carbon about 0.05%, लेकिन जब इसको कार्बन कितना अमाउंट में मिक्स किया जाता है, 0.05, it becomes hard and strong. जब इसके साथ कार्बन मिक्स होता है तभी ये स्ट्रॉन्ग होता है। When iron is mix with nickel and chromium, क्या बोल रहा है, जब आयरन किसके साथ मिक्स होता है, निकल और क्रोमियम के साथ, we get stainless steel. Stainless steel कब मिलता है हमें, जब आयरन को निकल एंड क्रोमियम के साथ मिक्स किया जाता है। ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है बच्चों, समझ आ रही है खुशी से नहीं? Which is hard and does not rust. वो क्या होती है, हार्ड होती है, which is hard and does not rust, और उसके ऊपर रस्ट नहीं होता है। Thus, if iron is mixed with some other substance, its properties change. जब आयरन दू-, दूसरे किसी सबस्टेंस के साथ मिक्स होता है तो इसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं, समझ गए। एक तो याद रखना, इसके लिए कार्बन मिक्स 0.05% होगा तो ये तभी हार्ड और स्ट्रांग होता है, नहीं तो ये सॉफ्ट होता है। हार्ड होने की वजह से ये स्ट्रेच बहुत है, स्ट्रेच भी हो जाता है और सॉफ्ट भी होता है। Thus, if iron is mixed with some other, its property change. In fact, the properties of any metal can be changed if it is mixed with some other substance. ये बोला किसी की मेटल, किसी भी मेटल की जो चेंज हो जाती है प्रॉपर्टी जब दूसरे सबस्टेंस के साथ मिक्स होता है। The substance added may be a metal or a, जो सबस्टेंस ऐड किया जाता है वो मेटल भी हो सकता है, non metal. Any alloy is a homogeneous mixture of two or more metals. कोई भी अलॉय क्या होता है, होमोजेनियस मिक्सचर होता है, ये होमोजेनियस मिक्सचर होता है, एक जैसा इसमें मिक्सचर पाया जाए, ठीक है, कंपोजिशन जिसके अंदर एक जैसी हो, of two or more metals, ठीक है, किसका मिक्सचर हो, टू या एक है या दो से ज़्यादा मेटल का, और मेटल और ए नॉन मेटल या मेटल और नॉन मेटल का भी हो सकता है, दोनों का। It is prepared by first melting, uh, the primary metal and then dissolving the, uh, other elements in it in definite property proportion. Definite proportion में नहीं, एक फिक्स प्रोपोर्शन है, फिक्स प्रोपोर्शन इस प्रोपोजिशन प्रोपोर्शंस होते हैं जिसके अंदर जो हम डालते हैं ताकि इसकी प्रॉपर्टीज वैसे ही रहे। It is then cooled at room temperature. उसके बाद जब ये प्रो-, प्रोपोर्शन में डाल दिया जाता है अदर एलिमेंट्स इसके साथ, उसके बाद हम इसको ठंडा करते हैं एट रूम टेम्परेचर, जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है, ठीक है।
ठीक है, चलो अभी हम पढ़ लेते हैं आगे कितना कम ही है अब। If one of the metals is mercury then the alloy is known as an amalgam. अगर मेटल जो है वो मरकरी है तो तब हम इसके अलॉय को क्या कहते हैं? Then the alloy is known as an amalgam. The electrical conductivity and melting point of an alloy is less than the less than that of pure metals. जो मेटल प्योर फॉर्म में होता है उसका जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी और मेल्टिंग पॉइंट होते हैं अलॉय का वो लेस देन होता है दैट ऑफ प्योर मेटल, यानी अलॉय जो उसका बनता है उसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है बनिस्बत उसका जो प्योर फॉर्म में मेटल होता है। ठीक है, for example brass and alloy of copper, brass किसकी अलॉय है? कॉपर की एंड जिंक, कॉपर और जिंक की, C U N Z N, and bronze किस किस की? And bronze and alloy of copper and tin. जो ब्रास है किसका अलॉय है? कॉपर और जिंक का, और ब्रॉन्ज जो है वो किसका अलॉय है? कॉपर एंड टिन का, कॉपर और जिंक, कॉपर और tin, C U and Z N S N, zinc, zinc नहीं टिन, जिंक कहाँ है? Are not good conductors of electricity, whereas copper is used for making electrical circuits. Copper जो है वो इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में यूज़ होता है हमारे घरों में। ठीक है, solder, solder and alloy of lead and tin, P B and S N. P B का किसका सिंबल होता है? लेड का, और एस एन होता है टिन का। Has a low melting point and is used for welding electrical wires together. और इनका जो मेल्ट पॉइंट होता है, मेल्टिंग पॉइंट वो कम होता है, और यही यूज़ होती है किसके लिए? जब हम वेल्डिंग करते हैं, जो वेल्डिंग डालते हैं उसके तार जैसे होती है और उसके साथ जो है लोहे को वेल्डिंग करते हैं जहाँ पे पौड़ियों में या कहीं ऊपर से, हाँ उसी के साथ वेल्डिंग की जाती है। वो क्या कौन से अलॉय होती है? Lead and tin, P B and S N, has a low melting point and used in. ठीक है, इसी के साथ ये ख़त्म होता है चैप्टर। आगे क्वेश्चंस हैं। ठीक है, ये question number one two three, what you have learned, आपने क्या क्या पढ़ा, ये तो नीचे एक्सरसाइज है। ठीक है, ठीक है, The wonder of ancient Indian metallurgy किसका आप देख रहे हैं, बोल रहे हैं एंशंट इंडिया के मेटलर्जी का ताज्जुब क्या था। The iron pillar near the Qutub Minar in Delhi was built more than 1600 year old by the iron workers of India. सोलह सोलह सौ साल पहले जो बनाया गया किस किसके द्वारा? आयरन वर्कर ऑफ इंडिया के द्वारा। They had developed a process which prevents iron from rusting, जो क्या बचाता है रस्टिंग से किसको? आयरन को। For its quality of rust resistance, resistance क्या रुकावट, किसी रस्ट को रोकने के उसको जो क्वालिटी थी है, it has been examined by the scientist from all part of the world. किसने एग्जामिन किया? पूरे वर्ल्ड के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने। The iron pillar is 8 metre high and weight weights 6 ton. Weight किसका उतना? 6 टन, 6000 किलोग्राम उसका वेट, ठीक है। Thank you. अब हम नया चैप्टर शुरू करेंगे, फिजिक्स का शायद लेंगे या बायो का, तो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। इसी के साथ metals and Non-metals class 10th NCERT का चैप्टर ख़त्म हो रहा है, ठीक है। Thank you.